Hello friends, welcome to our YouTube channel. आज के इस नए वीडियो में हम कॉलम रिंग्स किस तरीके से बनाए जाते हैं वो डिटेल में आज समझेंगे। कॉलम या बीम के लिए जो हम रिंग बार यूज़ करते हैं उनका जनरली पर्पस होता है कि कॉलम के लिए जो लॉन्गिट्यूडनल बार होंगे, जो वर्टिकल बार जो हम प्रोवाइड करेंगे मेन बार, उनको ये फैलने से रोकता है और एक सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड करता है, जिससे कॉलम या फिर बीम की जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाती है।
कॉलम रिंग जो है जनरली इसमें हम अभी आठ एम एम की जो रॉड है वो यूज़ कर रहे हैं।
तो इनका मेन पर्पस तो आपने जान लिया। अब इनको बनाने के लिए जो हम रॉड यूज़ करते हैं वो जनरली आठ एम एम की रॉड जो है वो यूज़ की जाती है।
आठ एम एम की रॉड यदि हम नौ बाई नौ का यदि हम कॉलम यूज़ कर रहे हैं, कॉलम या बीम, और इसकी उनतीस से साढ़े उनतीस इंच का जो है हमको जो कटिंग रॉड है आठ एम एम की वो यूज़ करनी होगी।
तो इसमें हमको जो लेंथ है, यदि हम नौ बाई नौ का कॉलम यूज़ कर रहे हैं तो इसकी लेंथ जो होगी वो उनतीस से साढ़े उनतीस या फिर तीस के अंदर, तीस इंच के अंदर जो है इस रॉड की कटिंग लेंथ जो है हम रखेंगे। यहाँ पे हमने साढ़े उनतीस के लगभग रखा है, जिससे आपको यहाँ पे जो इसको बैंड करने के लिए छः इंच का जो है दो आपको यहाँ पे पॉइंट नज़र आ रहे होंगे, जो यहाँ पे कील ठोके गए हैं वो छः इंच के हैं, ताकि बैंड होने के बाद में ये आपको सात इंच का जो है यहाँ पे आपको रॉड देखने को मिले। सात इंच का जो है इसका चारों साइड से फेस मिलेगा और दोनों साइड से जो है एक एक इंच जो है वो कवरिंग के लिए छोड़ा जाता है। यदि नौ बाई नौ का कॉलम है तो एक एक इंच दोनों साइड से छूटेंगे और आपको सात इंच पे कॉलम का जो ये रॉड है, कॉलम या बीम का जो रॉड है, जो जाली बंधेगी वो देखने को मिल जाएगी। तो आप समझ गए होंगे इसका जो नाप अभी हमने बताया। जो यहाँ पे जो हमने बैंड करने के लिए जो अरेंजमेंट यूज़ किया है, उन दोनों किलों के बीच का जो लेंथ होगा वो छः इंच जो है वो रखा जाता है, छः इंच से थोड़ा सा ज़्यादा या लगभग छः इंच के। तो आपको बैंड करने के बाद में सात इंच का जो है इसका फेस जो है वो देखने को मिल जाएगा सात इंच पे। और जो एक्स्ट्रा जो यहाँ पे हुक देख रहे हैं आप, ये जो जॉइंट है वहाँ पे लगभग आपको दोनों साइड का मिला करके एक एक इंच जो है वो आपको वहाँ पे जॉइंट जो है वो देखने को मिल जाएगा। यह एक इंच से कम नहीं होना चाहिए, आपको ये ध्यान रखना है। यदि साढ़े उनतीस इंच पे यदि छोटा जो वहाँ पे जॉइंट बनेगा तो आप उसको तीस का रख लीजिए। और बनाते समय ध्यान रखिएगा कि जो फेस है, जो ये रॉड का जो फेस यहाँ पे चारों साइड से है, वह सात इंच से ना तो कम होना चाहिए ना तो ज़्यादा। यदि कम होगा तो जो रॉड हैं वो बहुत ही अंदर साइड में हो जाएंगे और साइड में जो स्पेसिंग है वो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी। और यदि ज़्यादा होता है तो फिर कॉलम कंस्ट्रक्ट करने के बाद में, कॉलम जो है कंक्रीट फिल करने के बाद में आपको रॉड जो है बाहर नज़र आएंगे। तो इन बातों का आप ध्यान रखिए। और यहाँ पे जो एंगल इसका प्रोवाइड किया जा रहा है वो 90 डिग्री पे है। आप इसको और भी कम कर सकते हैं ताकि जॉइंट जो है वो अच्छे से बने प्रॉपर वे में। और जब भी आप कॉलम जो है यदि रिंग कॉलम में फिट करते हैं तो वहाँ पे जो बाइंडिंग वायर आप यूज़ करेंगे उसमें डबल स्ट्रिप वायर यूज़ करना है। डबल जो दो वायर समझ लीजिए आम भाषा में जो दो वायर हैं उसको बाइंडिंग के लिए चारों ही साइड पे आप यूज़ कर सकते हैं। और, और इसी रिंग को कॉलम और बीम में किस तरीके से बांधा जाता है, इसका कौन-कौन से मेथड हम यूज़ करते हैं, वो हमने डिटेल में वीडियोस अपलोड कर दी है, आप उनको चैनल में जाकर के देख सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी गलतियाँ जो हैं मिस्त्री करते हैं, उनके ऊपर डिटेल वीडियो जो है हमने अपलोड कर दी है। आप इन गलतियों को दोहराएं ना। यहाँ पे लैपिंग जो है वो किस तरीके से की जाती है बीम में और कॉलम में, उसको भी आप ध्यान रखिएगा। यहाँ बहुत सारी गलतियाँ जो है आपसे होने के चांस होते हैं। So thank you for watching. इसी तरीके की वीडियोस आगे भी आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में।